तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और ये जो वीडियो है आप लोग के ट्वेल्थ क्लास के उर्दू का जो चैप्टर वाइज ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का सीरीज चल रहा है उसका फिफ्थ वीडियो है, यानी कि पांचवा वीडियो, जिसमें हम लोग पांचवें चैप्टर के सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को करने वाले हैं। जितना भी objective question chapter number five से बन सकता था उन सभी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को तैयार की हूँ, जो कि आज के इस वीडियो में हम लोग करेंगे और जो कि बहुत ही ज़्यादा वी वी आई यानी कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। ठीक, तो हर एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का ध्यान से देखिएगा, समझकर पहले अपने हिसाब से आंसर दीजिएगा, फिर मेरे आंसर से मिलाइएगा और लास्ट में आप अपना स्कोर ज़रूर बताइएगा कि हाँ आप लोग कितना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सही कर पाए हैं। तो चलिए हर एक क्वेश्चन को ध्यान से देखना है, समझना है और उसी के साथ उसका आंसर याद करते चलना है। ठीक, तो चलिए, हाँ, तो देखिए यहाँ से आप लोगों का सवाल स्टार्ट हो रहा है और देखिए यहाँ पर चैप्टर का नाम भी लिखा हुआ है hijrat. तो सबसे पहला सवाल है कि hijrat का ताल्लुक़ किस सिन्फ़ अदब से है, कौन से कैटेगरी से hijrat का ताल्लुक़ है। ये जो चैप्टर है इसका ताल्लुक़ संबंध किस कैटेगरी से है। ऑप्शन ए में है दास्तान, बी में है इंशाइया, सी में है अफसाना और डी में है गज़ल। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इंशाइया। ये जो hijrat नाम का चैप्टर है ना, ये एक इंशाइया है, याद रखिएगा। ये तो ना तो दास्तान है, ना ही अफसाना है और ना ही गज़ल है, ये क्या है, इंशाइया है, याद रखना है आप लोगों को। चलिए दूसरे सवाल की तरफ बढ़ते हैं। दूसरा सवाल है कि इंशाइया hijrat के इंशाइया निगार कौन है, यानी कि ये जो इंशाइया है hijrat, ये चैप्टर, इसके राइटर कौन है, यानी कि इस इंशाइया के इंशाइया निगार कौन है। तो देखिए ऑप्शन ए में है सैयद सुलेमान नदवी, बी में है सादत हसन मंटू, सी में है अहमद जमाल पाशा और डी में है सलाम बिन रज़ाक। तो इसका सही जवाब हो जाएगा option number C, Ahmad Jamal Pasha जो है ना इस चैप्टर के राइटर हैं, इंशाइया निगार हैं। ठीक, आगे बढ़ते हैं, थोड़ा और मैं जूम कर देती हूँ। हाँ, अब देखिए तीसरा सवाल है कि बंजारों को और किस नाम से जाना जाता है। तो ये जब मैं आप लोग को चैप्टर पढ़ा रही थी तभी बताई थी कि बंजारों को खाना बदोश के नाम से भी जाना जाता है। तो ऑप्शन नंबर डी हो गया आप लोगों का सही जवाब। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। चार नंबर सवाल है कि इंशाइया hijrat में कितने मुल्कों का नाम आया है। ये जो चैप्टर है hijrat, इस चैप्टर में, इस इंशाइया में कितने मुल्कों, कितने देश का नाम आया है। ऑप्शन ए में है एक, बी में है दो, सी में है तीन और डी में है चार। तो सही जवाब क्या हो जाएगा? सही जवाब होगा आप लोगों का ऑप्शन नंबर सी तीन। ठीक, तीन मुल्कों को, तीन देशों के बारे में इस चैप्टर में बात की गई है इस इंशाइया में। ठीक, आगे बढ़ते हैं। पाँच नंबर सवाल है कि जन्नत से किसे हुक्म सफ़र हुआ। तो ये भी मैं आप लोग को ऑलरेडी बता चुकी हूँ कि इब्ने आदम को जन्नत से हुक्म सफ़र हुआ, अल्लाह ताला का हुक्म आया था इब्ने आदम को। ठीक है, तो ये हो गया आप लोग ऑप्शन नंबर डी सही जवाब। चलिए आगे बढ़ते हैं।
क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि इंसान की आखिरी hijrat कौन सी है? ऑप्शन ए में है मौत, बी में है शुमाल, सी में है जुनूब और डी में है क्या? ज़मीन। तो इंसान की आखिरी hijrat, आखिरी लास्ट माइग्रेशन, वो होता है मौत। ठीक, इंसान इस धरती पर आया है तो उसका पहला hijrat है और ज़िंदगी में वो चाहे hijrat करे या ना करे, मतलब माइग्रेशन, एक जगह को छोड़कर दूसरी जगह जाए या ना जाए, लेकिन हाँ उस वो आखिरी hijrat मौत से नहीं बच सकता है। उसको एक ना एक दिन मौत आएगी ही आएगी, ठीक, और उस वक्त उसको इस ज़मीन को छोड़कर जाना होगा। ठीक, तो आखिरी hijrat hijrat क्या है? मौत है, जो कि हम सभी को मौत का मज़ा चखना है। ठीक, आगे बढ़िए। सात नंबर सवाल है कि बाद शुमाल का मानी क्या है? बाद शुमाल का मतलब क्या होता है, यही आप लोगों को बताना है। तो इसका सही सही जवाब क्या हो जाएगा? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, उत्तर की हवा। बाद शुमाल का मतलब होता है उत्तर की हवा। तो option number C is your right answer. आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर एट है कि हर मुल्क मुल्क मास्त से क्या मुराद है? हर मुल्क मुल्क मास्त का मतलब क्या होता है? ऑप्शन ए में है शुमाल की तरफ, बी में है जुनूब की तरफ, सी में है सारा शुमाल हमारा है और डी सारी ज़मीन हमारी है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, सारी ज़मीन हमारी है। हर मुल्क हर मुल्क मुल्क मास्त का मतलब होता है सारी ज़मीन हमारी है। खाना बदोश के लिए मुल्क जो है ना वो हर मुल्क मास्त है, यानी कि उनके लिए सारी ज़मीन उन्हीं के लिए, मतलब उनको ऐसा लगता है कि सारी ज़मीन हमारी है। वो चाहे कहीं पर भी, खाना बदोश यानी कि बंजारे जो है ना वो कहीं पर भी अपना झोपड़ी टेंट क्या लग, टेंट लगा लेते हैं और कहीं पर भी रहना शुरू कर देते हैं। चार पाँच दिन तक रहते हैं, एक हफ्ता तक रहते हैं और फिर उस जगह को छोड़कर दूसरी जगह जाने लगते हैं। ठीक, तो वो हमेशा एक जगह से दूसरी जगह माइग्रेशन hijrat करते ही रहते हैं खाना बदोश। ठीक, तो इसीलिए उनके लिए हर मुल्क मुल्क मास्त है। ठीक, आगे बढ़ते हैं। सवाल नंबर नाइन है कि बर्फ़ानी हिसार के मानी क्या है? बर्फ़ानी हिसार का मतलब क्या होता है? ऑप्शन ए में है बर्फ़ की हवा, सी में है बर्फ़ के तोदों का घेरा और सॉरी बी में है बर्फ़ के तोदों का घेरा, सी में है बर्फ़ का पानी और डी में है बर्फ़ का एक हिस्सा। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बर्फ़ के तोदों का घेरा कहलाता है बर्फ़ानी हिसार। ठीक, आगे बढ़ते हैं। सवाल नंबर दस, सुरमाई तातीलात गुजारने के लिए कौन महव सफ़र रहती है? ठीक है, ऑप्शन ए में है खाना बदोश, बी में है बर्फ़ की आंधी, सी में है साइबेरिया की मौसमी मुर्गाबिया और डी में है आप लोगों का, एक मिनट, और डी में है क्या, इनमें से कोई नहीं। ठीक, तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, साइबेरिया की मौसमी मुर्गाबिया जो है ना वो सुरमाई तातीलात गुजारने के लिए महव सफ़र रहती हैं। ठीक, ये आप लोगों को क्वेश्चन समझ में आ जाएगा। मैं आप लोगों को चैप्टर पढ़ाई हूँ, वहाँ पर हर एक चीज़ बताई हूँ कि जो साइबेरिया की मौसमी मुर्गाबियाँ होती हैं वो क्लाइमेट चेंज होता है तो उस जगह को छोड़कर चली जाती हैं जहाँ पर वो रहती है, और फिर क्लाइमेट नॉर्मल होता है तो फिर वापस वहाँ पर लौट आती हैं। तो ये अगर आप लोग चैप्टर पढ़े हैं तो आप लोग को हर एक चीज़ समझ में आएगा और आप लोग खुद से भी आंसर दे पाएंगे, ठीक। और I think आप लोग को, आप लोग खुद से आंसर दे रहे हैं सही, ठीक। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन है कि अहमद जमाल पाशा की पैदाइश कब हुई? ऑप्शन ए में है उन्नीस सौ अट्ठाईस इलाहाबाद, बी में है, एक मिनट ए बी सी डी लिख दूँ, ए में है उन्नीस सौ अट्ठाईस इलाहाबाद, बी में है उन्नीस सौ उनतीस इलाहाबाद, सी में है उन्नीस सौ तीस इलाहाबाद में और डी में है उन्नीस सौ इकतीस इलाहाबाद में। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? इसका सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ उनतीस इलाहाबाद में अहमद जमाल पाशा की पैदाइश हुई थी, उनका जन्म हुआ था, ठीक। तो option number B is the right answer. आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है बारह कि अहमद जमाल पाशा की पैदाइश कहाँ हुई? ऑप्शन ए में मोहल्ला चूड़ी वलान, बी में है मर्दुम खेज़ बस्ती, सी में है मोहल्ला खुलदाबाद, डी में है फैज़ाबाद। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी मोहल्ला खुलदाबाद में अहमद जमाल पाशा की पैदाइश हुई थी, ठीक। तो याद रखिएगा दोनों में से कोई भी क्वेश्चन पूछ सकता है, ठीक, ये भी या फिर ये भी, ये क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। चलिए आगे बढ़ते हैं। थर्टीन है कि अहमद जमाल पाशा की कितनी शादी हुई? एक, दो, तीन, चार। कितनी शादियाँ हुई थी अहमद जमाल पाशा की? तो ये आप लोगों को मालूम होगा, चैप्टर में ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ। इनकी दो शादियाँ हुई थी अहमद जमाल पाशा की, ठीक। ऑप्शन नंबर बी हो गया आप लोग का सही जवाब। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की तरफ। अहमद जमाल पाशा के वालिद का नाम क्या था? अहमद जमाल पाशा के पिताजी का क्या नाम था? ऑप्शन ए में है नजफ़ अली, बी में है कासिम अली, सी में है शजाअत हुसैन और डी में है ख्वाजा हसन निज़ामी। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? इसका सही जवाब हो जाएगा option number C Shujaat Husain, Ahmad Jamal Pasha के पिताजी का नाम था। आगे बढ़ते हैं, फिफ्टीन नंबर सवाल है कि अहमद जमाल पाशा उन्नीस सौ छिहत्तर में मुस्तकिल क़याम के खातिर कहाँ गए? अहमद जमाल पाशा जो है ना उन्नीस सौ छिहत्तर में कहाँ पर हमेशा के लिए रहने के लिए चले गए? तो देखिए ऑप्शन ए में है लाहौर, बी में है फैज़ाबाद, सी में है मुजफ्फ़रपुर और डी में है सिवान। तो इसका सही जवाब हो जाएगा option number D, option number D Siwan. Siwan में जो है ना अहमद जमाल पाशा, हम जो कि अहमद जमाल पाशा का ससुराल था, ये अहमद जमाल पाशा की वाइफ का घर आप बोल सकते हैं, ठीक। ससुराल मतलब समझते हैं ना, अहमद जमाल पाशा की वाइफ का मायके आप बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये अपने ससुराल सिवान चले गए मुस्तकिल क़याम के खातिर, यानी कि हमेशा वहीं पर रहने के लिए, और वहीं पर उनको जॉब भी मिल गया था। देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है कि अहमद जमाल पाशा के दादा का नाम क्या था? ऑप्शन ए में है नजफ़ अली, बी में है कासिम अली, सी में है फ़िदा हुसैन और डी में है नसीरुद्दीन। तो इसका सही जवाब हो जाएगा क्या? Option number A Najaf Ali.
ठीक है, अहमद जमाल पाशा के दादा का नाम Najaf Ali. Option number A is your right answer. आगे बढ़ते हैं, सेवनटीन नंबर सवाल है कि अहमद जमाल पाशा अमीनाबाद के कच्चा आता में जो मकान खरीदा खरीदें उसका नाम क्या रखा गया? ठीक है, अहमद जमाल पाशा जो है ना वो अमीनाबाद के कच्चे आते में एक मकान खरीदे थे, घर खरीदे थे, और उस घर का क्या नाम रखे थे आप लोग को यही बताना है। तो देखिए ऑप्शन ए में है सरवर सरवर मंजिल, बी में है सरवरी मंजिल, सी में है सरवर जमाल मंजिल और डी में है क्या जमाल मंजिल। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी सरवरी मंजिल। सरवरी मंजिल नाम रखे थे, जो कि अहमद जमाल पाशा की जो माँ थी उनका नाम था सरवरी, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर एटीन है, अहमद जमाल पाशा इलाहाबाद से लखनऊ कब चले गए? एक मिनट, ये सिर्फ काफ लिखा हुआ है, कब चले गए? ठीक है, अहमद जमाल पाशा जो है ना इलाहाबाद से लखनऊ कब गए, यही आप लोगों को बताना है। ए में है उन्नीस सौ तीस, बी में है उन्नीस सौ चालीस, सी में है उन्नीस सौ पचास और डी में है उन्नीस सौ साठ। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ चालीस में अहमद जमाल पाशा इलाहाबाद से लखनऊ चले गए थे। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है कि जमाल शाह जमाल साहब यानी कि अहमद जमाल पाशा मैट्रिक का इम्तहान क्वीन हाई स्कूल लखनऊ से कब पास किए थे? ठीक है, तो देखिए यहाँ पर ये इस तरह से भी सवाल पूछ सकता है कि अहमद जमाल पाशा जो है ना वो मैट्रिक का इम्तहान किस स्कूल से पास किए, और स्कूल का ऑप्शन में नाम दिया रहेगा दो तीन तो, और एक का नाम जो सही जवाब है वो ये दिया रहेगा क्वीन हाई स्कूल। तो ये आप लोग को टिक करना है। लेकिन यहाँ पर ये सवाल नहीं पूछा है, यहाँ पर ये सवाल पूछा है कि अहमद जमाल पाशा जो है ना वो मैट्रिक का इम्तहान क्वीन हाई स्कूल लखनऊ से कब पास किए। अब आप लोग को यहाँ पर सन बताना है, उन्नीस सौ तीस में कि उन्नीस सौ चालीस में कि उन्नीस सौ पचास में कि उन्नीस सौ साठ में, आप लोग को ये बताना है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी उन्नीस सौ सॉरी उन्नीस सौ पचास। ठीक, याद रखिएगा उन्नीस सौ पचास में जो है ना अहमद जमाल पाशा मैट्रिक का इम्तहान पास किए थे। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, अहमद जमाल पाशा किस कॉलेज से उन्नीस सौ तिरपन में इंटरमीडिएट किए? कौन से कॉलेज से उन्नीस सौ तिरपन में अहमद जमाल पाशा इंटरमीडिएट किए थे, इंटर का एग्ज़ाम दिए थे और पास भी किए थे? तो इसका सही जवाब हो जाएगा option number C Christian college. ठीक, ये हो गया आप लोगों का राइट आंसर। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है कि अहमद जमाल पाशा कौन से माहनामा का इजरा किया? ऑप्शन ए में है अल हलाल, बी में है अल बलाग, सी में है अवध पंच और डी में है रोज़नामचा। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? इसका सही जवाब होगा option number C Awadh Panch. Awadh Panch का इजरा किए थे। ये मैं आप लोगों को चैप्टर पढ़ा रही थी, हर एक चीज़ आप लोगों को बताई हूँ, वहाँ पर ये बात बताई थी। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है कि अहमद जमाल पाशा लखनऊ यूनिवर्सिटी से कब बीए किए थे? ठीक, ऑप्शन ए में है उन्नीस सौ तिरपन, बी में है उन्नीस सौ चौवन, सी में है उन्नीस सौ पचपन और डी में है उन्नीस सौ छप्पन। तो इसका सही जवाब हो जाएगा क्या? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी उन्नीस सौ छप्पन।
चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है कि जमाल साहब यानी कि अहमद जमाल पाशा उन्नीस सौ अंठावन में एमए किस यूनिवर्सिटी से किए थे? ऑप्शन ए में है लखनऊ यूनिवर्सिटी, बी में है भागलपुर यूनिवर्सिटी। एक मिनट, ये भागलपुर गलत टाइप हो गया है, इस तरह नहीं लिखा था है भागलपुर, ठीक है। तो देखिए ऑप्शन ए में है लखनऊ यूनिवर्सिटी, बी में है भागलपुर यूनिवर्सिटी, सी में है इलाहाबाद यूनिवर्सिटी और डी में है अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी। तो इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही ऑप्शन है option number D, Aligarh Muslim university से अहमद जमाल पाशा एमए किए थे, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, और कब किए थे? तो उन्नीस सौ अंठावन में, ये भी याद रखना है। हो सकता है कि यूनिवर्सिटी का नाम ना पूछकर डेट ही मतलब सन पूछ दे कि कब किए थे, ठीक है, तो ये भी याद रखना है आप लोग को। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है कि मिजाज के लतीफ़े किताब कहाँ से शाये हुआ था? ये जो मिजाज के लतीफ़े जो कि अहमद जमाल पाशा का लिखा हुआ किताब है, ये कहाँ से प्रकाशित किया गया? ऑप्शन ए में है झलक बुक डिपो अलीगढ़, बी में है अवध पंच इलाहाबाद से प्रकाशित हुआ, कि सी में झलक डिपो इलाहाबाद से प्रकाशित हुआ, कि डी चंदन बुक डिपो से प्रकाशित हुआ। तो ये जो किताब है मिजाज के लतीफ़े, ये प्रकाशित हुआ था झलक बुक डिपो अलीगढ़ से। तो ये ऑप्शन नंबर हो गया ए सही जवाब। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है कि अहमद जमाल पाशा की दूसरी बीवी का नाम क्या था? ए में है सरवर खातून, बी में है सरवरी जहां, सी में है सरवरी खातून और डी में है सरवर जहां। तो इसका सही जवाब हो जाएगा, ध्यान से सोच समझ कर आप लोग को आंसर देना है। इसका सही जवाब होगा option number D Sarwar Jahan. Ahmad Jamal Pasha के वाइफ दूसरी बीवी का क्या नाम था? सरवर जहां। और याद रखिएगा इनके माँ का नाम सरवरी खातून था। तो माँ और वाइफ दोनों जन का नाम एक ही जैसा मिलता जुलता है। अहमद जमाल पाशा की माँ का नाम क्या था? सरवरी खातून। और इनकी बेगम यानी कि इनकी दूसरी बीवी का क्या नाम था? सरवर जहां। तो ये आप लोगों को याद रखना है। और अहमद जमाल पाशा जो मकान खरीदे थे उस मकान, वो घर का क्या नाम था? आ, सरवर आ, सरवरी मंजिल, जो अपनी माँ के नाम पर वो मंजिल का नाम, वो घर का नाम रखे थे। ठीक, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है कि अहमद जमाल पाशा किस साल रोज़नामचा कौमी आवाज़ के शोबे इदारत में शामिल हुए? ठीक, अहमद जमाल पाशा जो है ना वो किस साल कौमी आवाज़ के शोबे इदारत में शामिल हुए थे, जाकर मिल गए थे, मतलब वो एक तरह से पार्टिसिपेट किए थे। तो ऑप्शन ए में है उन्नीस सौ इकसठ, बी में उन्नीस सौ बासठ, सी में उन्नीस सौ तिरसठ और डी में उन्नीस सौ चौंसठ। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए उन्नीस सौ इकसठ में कौमी आवाज़ नाम के शोबे इदारत से जाकर अहमद जमाल पाशा जुड़ गए थे। आगे बढ़ते हैं, ट्वेंटी सेवन नंबर सवाल है कि अहमद जमाल पाशा किस कॉलेज में उर्दू लेक्चरर के उर्दू लेक्चरर की मुलाजमत किए? ठीक, किस कॉलेज में अहमद जमाल पाशा उर्दू लेक्चरर के तौर पर जॉब जॉब किए थे? तो देखिए ऑप्शन ए में है इस्लामिया कॉलेज, बी में है इलाहाबाद कॉलेज, सी में है फैज़ाबाद कॉलेज और डी में है ज़किया फ़ाक इस्लामिया कॉलेज। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी ज़किया फ़ाक कॉलेज। ये भी याद रखना आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ठीक, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है कि अहमद जमाल पाशा का इंतकाल किस वजह से हुआ? से, यहाँ पर से इस तरह रहेगा। ठीक, किस वजह से हुआ? तो देखिए ऑप्शन में है दिल का दौरा पड़ने से, बी में है फालिज की वजह से, सी में है निमोनिया की वजह से और डी में इनमें से कोई नहीं। तो ये आप लोग को मालूम होगा, ये मैं आप लोग को बताई भी थी कि अहमद जमाल पाशा का इंतकाल हुआ था दिल का दौरा पड़ने की वजह से। वो अभी जॉब कर ही रहे थे तो दौरान मुलाजमत ही दिल का दौरा पड़ा और उनकी मौत हो गई, उनका इंतकाल हो गया। आगे बढ़ते हैं। उनतीस नंबर सवाल है कि अहमद जमाल पाशा की मौत कब हुई? ऑप्शन ए में है बा ऑप्शन ए में है बारह जुलाई उन्नीस सौ तिरासी, बी में है छब्बीस सितंबर उन्नीस सौ उनासी, सी में है अट्ठाईस सितंबर उन्नीस सौ सतासी और डी में है अट्ठारह जुलाई उन्नीस सौ छिहत्तर। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी अट्ठाईस सितंबर उन्नीस सौ सतासी। ठीक है, अट्ठाईस सितंबर वो उन्नीस सौ सतासी को इंतकाल कर गए, उनकी मौत हो गई। ठीक, आगे बढ़ते हैं। Question number three zero thirty है कि अहमद जमाल पाशा का ख़ास मैदान क्या था? ठीक, ऑप्शन ए में है तनकीद का, बी में है तंज़ व ज़राफ़त का, सी में है जिद्दत तराज़ी का और डी में है अदम तकमील अदम तकमील का। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी तंज़ व ज़राफ़त का, जो मतलब इनका ख़ास मैदान था अहमद जमाल पाशा का। आप बोल सकते हैं वो किस चीज़ में ज़्यादा रिलेट रहते थे, उनकी जो भी वो लिखा करते थे इंशाइया या फिर जो भी वो किताबें लिखते थे उनमें क्या चीज़ मतलब क्या ज़्यादा दिखता था, तो वो दिखता था तंज़ व ज़राफ़त, कमेंट। ठीक है, तो वही बात यहाँ पर बोला जा रहा है कि अहमद जमाल पाशा का ख़ास मैदान तंज़ व ज़राफ़त का था। आगे बढ़ते हैं, चैप्टर नंबर थर्टी वन है कि अहमद जमाल पाशा को गालिब एकेडमी ने उन्नीस सौ छियासी में कौन से गालिब अवार्ड से नवाजा? ठीक है, नवाजा गया नहीं, ये गया नहीं रहेगा, सिर्फ नवाजा। ठीक है, अहमद जमाल पाशा को गालिब एकेडमी ने उन्नीस सौ छियासी में कौन से गालिब अवार्ड से नवाजा गया, नवाजा था, यही आप लोग को बताना है। तो देखिए ऑप्शन ए में है सागर सूरी, बी में है मोदी गालिब, सी में है पद्मश्री और डी में है इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब हो जाएगा वो क्या होगा, option number A Sagar Suri award से नवाजा गया था अहमद जमाल पाशा को उन्नीस सौ छियासी में, ये भी याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, थर्टी टू नंबर सवाल है कि अहमद जमाल पाशा का इंतकाल कहाँ हुआ? ऑप्शन ए में है कलकत्ता, बी में है दिल्ली, सी में है लाहौर और डी में है पटना। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, पटना में अहमद जमाल पाशा का इंतकाल हुआ था। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है कि दर्ज ज़ैल में दर्ज ज़ैल में से कौन सी किताब अहमद जमाल पाशा की लिखी हुई नहीं है। यहाँ पर आप लोग को बताना है कि इन चार ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन कौन सा वो ऑप्शन है जिसमें अहमद जमाल पाशा की लिखी हुई किताब नहीं है। तो देखिए ऑप्शन ए में है अंदेशा सहर, बी में है मज़ामीन पाशा, सी में है लफ्ज़ों की छागल और डी में है पत्तियों पर छिड़काव। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, लफ्ज़ों की छागल। याद रखिएगा ये अहमद जमाल पाशा द्वारा नहीं लिखा गया है। तो option number C is your right answer. बाकी अंदेशा सहर, मज़ामीन पाशा, पत्तियों पर छिड़काव, ये अहमद जमाल पाशा द्वारा ये किताबें लिखी गई हैं। ठीक, आगे बढ़ते हैं। थर्टी फोर नंबर सवाल है कि अहमद जमाल पाशा की लिखी हुई इंशाइया है। ऑप्शन ए में इंशाइया क्या है, बी में है भूले बिसरे गीत और सी में है बाग़ बहार और डी में hijrat. यहाँ पर आप लोग को यही बताना है कि अहमद जमाल पाशा की कौन सी इंशाइया है इन चारों ऑप्शन में से। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? आप लोगों को मालूम भी होगा, अभी मैं शुरुआत में ही बताई कि अहमद जमाल पाशा का लिखा हुआ इंशाइया कौन सा है, वो है hijrat. hijrat किसके द्वारा लिखा गया है? अहमद जमाल पाशा के द्वारा। ठीक, आगे बढ़ते हैं। लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव कि अहमद जमाल पाशा के वालिदा यानी कि उनकी माँ का नाम क्या था? ऑप्शन ए में है सरवरी खातून, बी में है सरवर जहाँ, सी में है सरवर खातून और डी में है सरवरी जहाँ। तो ये मैं आप लोगों को बताई ना कि अहमद जमाल पाशा के वालिदा यानी कि उनकी माँ का नाम क्या था, तो सरवरी खातून। ये हो गया आप लोगों का सही जवाब।
तो ये था चैप्टर नंबर फाइव का सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जिसको आज के इस वीडियो में हम लोग कंप्लीट किए। कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। ठीक, वीडियो अच्छा लगा, जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई समझ में आया और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करने में मज़ा आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और चारों तरफ शेयर कर देना है। अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर कर दे। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। सब्सक्राइब कर लेने के बाद बेल आइकन यानी कि घंटे के दबाकर ऑल का ऑप्शन क्लिक कर लेना है। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। ठीक, तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।